नमस्कार दोस्तों, मैं हूं dj neo और आपका स्वागत है मेरे चैनल में। अभी मैं आ रहा हूं ऑलमोस्ट एक महीने के बाद आ, अपने चैनल में, बिकॉज़ मैंने आपको बताया था कि कोविड नाइन्टीन जो का उसका लॉकडाउन जो चल रहा था उसके कारण आ, हम लोग लॉकडाउन में तो, और मैं हर दिन एक्चुअली वीडियो कर पा रहा था उस टाइम पे क्योंकि घर पे ही था हम लोग। और अभी जो है हमारा स्टूडियो वापस खुल चुका है। तो जब आप हमारा जब लॉकडाउन खुल चुका था उसके बाद आ, बाद में जो स्टूडियो हमारा शिफ्ट हो रहा था, आ, हमने नया जगह पे शिफ्ट किया और उसका काम भी चल रहा था। तो उसके कारण आ, थोड़ा हम लोग डिले हो गया। मैं मुझे एक्चुअली थोड़ा डिले हो गया कि आप लोगों के साथ कनेक्ट करने के लिए और सब सेटअप करने के लिए ऑलमोस्ट हमको एक महीने से ऊपर टाइम लग गया। तो इसके लिए मैं आप लोगों से माफ़ी माँगता हूँ, माफ़ी चाहता हूँ कि आ, मैं आप लोगों के साथ कनेक्ट नहीं कर पाया और उसके कारण आ, कोई कंटेंट भी नहीं डाल पाया। तो आ, बस अभी मैं वापस आ चुका हूँ। मैं कोशिश करूँगा कि मैं आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ डेली या हफ्ते में एक दो बार कुछ ना कुछ कंटेंट डालते रहूँ और सिखाते रहूँ वापस जो हमने शुरू किया था। और ज़रूर हमारा जो स्टूडियो का जो पूरा डेवलपमेंट जो हुआ है उसके बारे में भी वीडियो बनाऊंगा। और जैसे मैंने प्रॉमिस किया था आप लोगों को कि मैं दिखाऊंगा स्टूडियो में हम लोग कैसे काम करते हैं और उसको हमने सेटअप कैसे किया। छोटा सा एक स्टोरी बताना चाहता हूँ स्टूडियो के बारे में। बेसिकली जैसे मैंने बताया था, स्टूडियो ऑलमोस्ट हमारा जो है सात आठ या नौ महीना कुछ बंद था और उसके बाद अभी फिर बाद में वही कोविड नाइन्टीन आ गया था, वो भी एक प्रॉब्लम हो चुका था हमको। तो फाइनेंशियली भी हम लोग बहुत टाइट सेटअप में थे। तो जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, अभी जो हमारा नया जो इन्वेस्टर है, ओनर जो है, उन्होंने अभी हमारा जो भी है सब कुछ नया सेटअप करके दिया है हमको और हमारा स्टूडियो जो है अच्छा खासा लेवल में अभी सेटअप हो चुका है और हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि उसको चलाएं। तो बेसिकली मैं आज आप लोग के लिए इसलिए आया हूँ सामने कि आपको बताने के लिए कि मुझे बहुत कमेंट्स आ रहे थे यूट्यूब में और मैं उनका कुछ रिप्लाई भी नहीं कर पा रहा था। जैसे मैंने बताया बहुत बिजी था, रात को बहुत लेट हो जाता था घर पहुंचते पहुंचते, तो टाइम नहीं मिलता था। तो आज मैं सोचा कि मैं जो भी कमेंट्स यूट्यूब में आया मैं ज़रा आप लोग को वीडियो में पढ़ लूँ और उसका रिप्लाई अगर जितना भी मैं दे सकता हूँ मैं आप लोग को दे दूँ, ठीक है। और स्टूडियो का जो पूरा स्टोरी है, कैसा था, कैसे बना है, हमने उसका डेवलपमेंट जो है मैं उसके लिए एक अलग सा वीडियो बनाऊंगा और आप लोग को दिखाऊंगा। मेन चीज़ जो बोलना चाहता हूँ वो है कि आप हमें आ, हमारे जो स्टूडियो का जो पेज है उसको फॉलो कर सकते हैं, जो है studio nine D X B dot com.
जो हमारा वेबसाइट है और ये है hash tag studio nine D X B जो हमारा Instagram का पेज है hash tag studio nine D X B और यूट्यूब में भी हमारा चैनल है, उसका भी है स्टूडियो एन वाई एन, तो उसका मैं आपको बताऊंगा, पूरा लिंक बताऊंगा। हम लोग अभी कोशिश कर रहे हैं कि कुछ ना कुछ हम लोग वीडियोस स्टूडियो से जो भी वीडियोस कर रहे हैं, स्टूडियो का जो यूट्यूब में है, चैनल में है, उसमें डालें और आप लोग हमें उसमें भी फॉलो करें और subscribe भी करें। तो मैं जो स्टूडियो का जो यूट्यूब का जो पेज है, जो लिंक है, मैं आपको नीचे डाल दूँ क्योंकि हमने नया चैनल बनाया और आप लोग हमें Studio9 में जो है उसमें भी फॉलो कर सकते हो और subscribe भी कर सकते हो। और जो लाइव जो स्टूडियो में जो सेशंस चलता है वो सब हम करते रहेंगे और आप उधर से बहुत कुछ चीज़ें जो स्टूडियो के अंदर, recording studio के अंदर जो कुछ चीज़ें हम लोग recording कर रहे हैं और जो प्रोसेस है या डीजेइंग जो है उनका लाइव वीडियोस जो है और इलेक्ट्रॉनिक म्यूज़िक प्रोडक्शन जो सीखने हैं हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, वो सब आप हमारे जो Studio9 का जो है चैनल से आप देख सकते हो। ये मेरा पर्सनल चैनल है जिस पे मैं डेफिनेटली आप लोगों को सिखाते रहूँगा fl studio के बारे में, म्यूज़िक प्रोडक्शन के बारे में। दूसरा हमारा जो recording studio का जो चैनल है उसमें आप लोग थोड़ा और एडवांस लेवल में आप लोग प्रोफेशनली आप उधर और भी सीख सकते हो चीज़ें और लाइव देख सकते हो। जब हम प्रैक्टिकली जब देखते हैं लाइव क्या हो रहा है स्टूडियो के अंदर, तो उसमें भी थोड़ा हमको आसानी रहता है। तो मैं अभी आपको लेकर चलता हूँ हमारे जो यूट्यूब कमेंट जो हमारे सब्सक्राइबर्स ने भेजा है और मैं दिखाना चाहता हूँ क्या क्या कमेंट्स हमारे लिए आया है, चाहे अच्छा हो या बुरा हो, जो भी कमेंट्स हो, मैं तहे दिल से मैं आपको पढ़ के सुनाऊंगा और उसका रिप्लाई भी दूंगा। तो ये है मेरा एक्चुअली यूट्यूब का जो कमेंट्स का बेसिकली मुझे जो मिलता है। आज का जो पहला कमेंट तीन घंटे पहले मुझे मिला है कपिल चजोत्रा का। उन्होंने लिखा है God bless you sir, thank you so much Kapil Chajotra, आपने वोकल प्रोसेसिंग के ऊपर हमारे ऊपर जो है कमेंट डाला। Purba Sherpa, how to join your online classes, what is the procedure, could you please tell me sir if you don't mind, my email P S Purba. Purba ji, अभी तो मैं ऑनलाइन क्लासेस थोड़ी दिनों के लिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं थोड़ा बिजी हूँ, तो उसके कारण मैं कर नहीं पा रहा हूँ। तो लेकिन हम लोग शुरू करेंगे जल्दी और आपको मैं बताऊँगा कि हमारा प्रोसीजर्स क्या है। तो जो भी ऑनलाइन क्लासेस होगा, ग्रुप क्लासेस ही होगा ऑनलाइन क्लासेस में, उसका डिटेल्स मैं आपको बता दूंगा और हम लोग उसके आ, मतलब ऑनलाइन के ज़रिए मैं आपको बता दूंगा कैसे कहाँ से हम लोग आ, क्या कर सकते हैं। नीरव शुक्ला बोल रहे हैं आप बहुत अच्छे खे, खेलते हो, मैं ट्राई कर रहा हूँ आपकी तरह खेलने का, ज़्यादा वीडियो शेयर करिए। आ, मैं क्या खेलता हूँ मैं समझ नहीं पाया नीरव जी, लेकिन जो भी है मुझे लगा कि आप हमारा अप्रिशिएट कर रहे हैं, थैंक यू सो मच. फिर है Kartik experience, this is one of the best F L lesson I have come across so far, so much love from Himalayas. Thank you so much Kartik ji for your love and affection, और मुझे अच्छा लगा कि आप लोगों को हमारा चैनल अच्छा लग रहा है। हनी ऑस्टिन सर, मुझे लॉजिक सीखना है, क्या अपना नंबर सेंड कर सकते हैं?
हनी ऑस्टिन जी, अगर आपको लॉजिक प्रो एक्स सीखना है तो आप आ, हमें कांटेक्ट कर सकते हो हमारे ईमेल पे। हमारे ईमेल आईडी है D J Neo D X B at Gmail dot com और उसके उधर उससे ज़रिए मैं आपसे पर्सनली बात कर लूँगा, ठीक है। Ghazi king official sir please cover song music chords etcetera कैसे बनाए प्लीज़ बताइए। गाजी किंग जी, मैंने ऑलरेडी कॉर्ड्स और स्केल्स के ऊपर मैंने वीडियोस बनाया हुआ है और उसका भी बहुत कुछ चीज़ें सेम चीज़ रहता है, लेकिन आप जो बोल रहे हैं मैं डेफिनेटली टाइम मिलते ही बनाऊंगा इसके ऊपर। Rajveer Singh, can you give your number? Rajveer Singh ji, मैं अपना नंबर एक्चुअली ऑनलाइन लाइव देना नहीं चाहता, लेकिन आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो D J Neo D X B at Gmail dot com पर, और उसके बाद हम उधर से देखते हैं हम क्या क्या आपके साथ काम कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। राजेश कुमार प्रधान पूछते हैं, I request all of you who are watching this important and useful videos, please don't skip the ad which appears in between the video. It is my personal request to all of you, please don't skip single ad. Rajesh Kumar ji, बहुत बहुत शुक्रिया भाई साहब, मुझे बहुत अच्छा लगा आप जो हमें सपोर्ट करने का कोशिश कर रहे हो और दूसरे जो लोगों को बता रहे हो कि हाँ एड्स ना स्किप करें। अभी राजेश प्रधान जी इसलिए बोल रहे हैं कि एड्स ना स्किप करें ताकि हमारा जो है थोड़ा बहुत पैसा इसमें जो बन जाता है हमें सपोर्ट करते हैं ये सब चीज़ें। Thank you so much Rajesh, आपका जो है दिल से जो आपने ये जो लिखा है। प्रेम सुनार, अगर मैं ओरिजिनल डॉ लेता हूँ तो क्या पायर पायरेसी विंडोज़ पर चल जाएगा या नहीं? आ, प्रेम सुनार जी, इसके ऊपर मैं ज़्यादा बोलना नहीं चाहता, लेकिन आप ओरिजिनल डॉ लेते हो कहीं पे भी आप चला सकते हो। कोई भी विंडोज़ अगर आप ओरिजिनल भी लेंगे बाद में तब भी आप चला सकते हो, because FL studio जो है बेसिकली लॉगिन पे काम करता है, तो आप चला सकते हो, कोई टेंशन नहीं है। तो ये सेम क्वेश्चन उन्होंने पूछा है। प्रेम सुनार जी पूछ रहे हैं, hello sir, I am from India, north east Meghalaya, Shillong. I am your new subscriber. I like your tutorial style, it is very nice and useful tutorial sir. I want to know that piracy DAW और ओरिजिनल डॉ के आउटपुट में कोई फ़र्क पड़ता है सर, और इज़ इट सेम? देखिए प्रेम सुनार जी, पायरेसी डॉ और ओरिजिनल में फ़र्क आपको ज़्यादा पता भी नहीं चलेगा, एक्चुअली होगा तो भी पता नहीं चलेगा। मैं तो ज़्यादा सॉफ्टवेयर एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन जितना मैंने देखा उतना आपको फ़र्क पड़ना नहीं चाहिए, ठीक है। लेकिन मैं भी ये भी बोलूँगा पायरेसी पायरेटेड सॉफ्टवेयर मत यूज़ कीजिए, देखिए कि आप पैसा बचाए, ओरिजिनल सॉफ्टवेयर खरीद दीजिए। ए एन सी बीट पूछ रहे सर, क्या हर जगह सर्टिफिकेट ज़रूरी है, क्योंकि एक डीजे मिक्सिंग सीखने के लिए मिनिमम दस हज़ार प्ले पे करना पड़ता है। कोर्स तो दूर की बात है, मैंने जो भी सीखा है आपसे ही सीखा है सर, बट सर्टिफिकेट तो नामुमकिन है। ए एन सी बीट, सर्टिफिकेट तो आपका एक प्रूफ हो जाता है, तो इसके कारण मैं ये नहीं बोलूँगा कि सर्टिफिकेट ज़रूरी है या नहीं, ज़रूरी नहीं है। आ, बहुत जगहों पे आपने देखा होगा सर्टिफिकेट नहीं देखते, आपके टैलेंट के ऊपर ही सब कुछ चलता है। तो लेकिन डेफिनेटली अगर आपको कुछ सीखना है तो फ्री में सीखने को नहीं मिलेगा। गुरु दक्षिणा, इसलिए हम लोग गुरु दक्षिणा बोलते हैं। तो आप एक गुरु से जब सीखोगे वो बहुत बड़ा चीज़ होता है, और गुरु का एक रेस्पेक्ट भी हो जाता है, आप गुरु को गुरु दक्षिणा देते हो। तो बाद में मुझे कलरफुल वॉइस पूछे, सर fl studio में कंडेंसर माइक्रोफोन लगाए तो Recording नहीं हो रहा है, मगर कंडेंसर माइक हटाए तो recording हो रहा है। प्लीज़ बताइए क्या करना चाहिए। कलरफुल वॉइस, आपने अगर कंडेंसर माइक यूज़ किया है तो उसके लिए डेफिनेटली एक साउंड कार्ड चाहिए होगा जिसमें 48 वोल्ट का फैंटम पावर होगा और वो 48 वोल्ट जो फैंटम पावर है आपको ऑन करना पड़ेगा, तभी जाके कंडेंसर माइक चलेगा। कंडेंसर माइक के लिए 48 वोल्ट का फैंटम पावर होना ज़रूरी है, नहीं तो आपका माइक नहीं चलेगा। होपफुली मैंने आपका प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया हो। और बिना इसका आप लोग डायरेक्टली अगर यूज़ करना है तो यूएसबी कंडेंसर माइक आजकल आता है, क्योंकि यूएसबी से जब आप कनेक्ट करते हो, अभी जैसे मैं ये जो माइक यूज़ कर रहा हूँ एक्चुअली यूएसबी कंडेंसर माइक है, कंडेंसर नहीं है, ये डायनामिक है, लेकिन कंडेंसर भी बोल सकते हैं because ये पता नहीं सेमी कंडेंसर है या सेमी डायनामिक है, मालूम नहीं, जो भी माइक मैं यूज़ कर रहा हूँ अभी इसका क्वालिटी उतना अच्छा नहीं है, लेकिन आप लोगों से बात करने के लिए काफ़ी है। Har Sidhu, thanks sir, I have Behringer audio uh, interface, I don't get good response, which should I buy and what uh, buffer length is good. Behringer audio interface Har Sidhu ऐसा कुछ नहीं है कि अच्छा नहीं है, uh, अच्छा है, लेकिन आप कैसे इस्तेमाल करते हो उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो आप ये मत सोचे कि Behringer आपके लिए अच्छा नहीं है। और बफर लेंथ जो है, मैंने बफर लेंथ के ऊपर ऑलरेडी एक ट्यूटोरियल बना हुआ है। अगर आप recording कर रहे होगे तो बफर लेंथ हमेशा कम रखिए, और अगर पोस्ट प्रोसेसिंग कर रहे हो, मतलब अगर एडिटिंग और मिक्सिंग मास्टरिंग कर रहे हो तो उसका बफर लेंथ ज़्यादा रखना चाहिए। Sir, how Islamic song use a background chord? मैंने अभी तक इस्लामिक सॉन्ग का मैंने कुछ सुना नहीं है। शायद आपने नात के बारे में बात किया होगा। नात का अगर होता है तो नॉर्मल एक सेमी कॉर्ड जो है आपका सुर के ऊपर आपको कॉर्ड पकड़ना चाहिए, लेकिन कॉर्ड प्रोग्रेशन ज़्यादातर नात में या इसमें कुछ होना होता नहीं है। बहुत ही रेयरली मैंने देखा है और मैंने आज तक इसमें ज़्यादा काम नहीं किया, तो इसके बारे में मैं बोल नहीं सकता। आपका नाम मैं बंगाली पढ़ना नहीं जानता, बट I know that ये बंग, बंग, बांग्ला लैंग्वेज है। Sorry. Sharif musical, hi sir, जब हम कोई न्यू सॉन्ग का म्यूज़िक बन, बनाता है उसमें समझ नहीं आता लगता कि आप मेरी हेल्प कर सकते हो। मैं समझा नहीं आपका क्वेश्चन। हर हाई सर, जब हम कोई न्यू सॉन्ग का म्यूज़िक बनता है और उसमें समझ में नहीं लगता क्या, मैं समझा नहीं शरीफ म्यूज़िकल। अगर आप वापस मुझे क्वेश्चन बराबर लिखेंगे तो मैं शायद आपके लिए रिप्लाई कर सकता हूँ। राजेश कुमार प्रधान, और एक हेल्पफुल वीडियो, धन्यवाद sir, thank you so much Rajesh Pradhan ji. Bikash Nayak live, sir ये तो सिर्फ मिक्सिंग है, मास्टरिंग का लेसन करो, वोकल और म्यूजिक दोनों का प्लीज़। विकास नायक, मैंने मिक्सिंग और मास्टरिंग का जो है लाइव पे किया था और वो वीडियो बहुत ही लंबा है, आप देख सकते हो। सॉन्ग कंपोजिशन और सॉन्ग अरेंजमेंट के ऊपर आप वीडियोस पूरे देखिए, आपको मिल जाएगा। Sandeep Mondal official, thank you sir, इस वीडियो ने बहुत मदद मिला, बट एक प्रॉब्लम अभी है भी मैं मेरे रह गया, कोई एक गाना में पूरा वॉइस में डिले नहीं रहता है, किसी एक लाइन के लास्ट पर मैं रहता है, तो वो कैसे करे, मतलब किसी एक पर्टिकुलर पार्ट को चूज़ करके डिले डाले।
उसके ऊपर मैं संदीप जी एक वीडियो बनाना पड़ेगा, इधर बताऊंगा तो आपको समझ में नहीं आएगा। मैं समझ गया आप क्या चाहते हो करने के लिए। उसके लिए बेसिकली वो जो मेन पार्ट आप सिर्फ डिलीट करना चाहते हो वो पार्ट को आप कट कर सकते हो और उसको दूसरे ट्रैक में डाल के दूसरा ट्रैक का जो है उसमें एफएक्स में आप डिले यूज़ करके उसको इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आप समझ गए तो ऐसे करके देखिए, आपको ज़रूर मिलेगा। Hello DJ Neo sir, I am new by in music production, please check out my beats so that I can make myself than before, it would be mirror and great motivation for me. Thank you for more music, definitely आपका मैं चेक करूँगा। टेंशन बॉस, आपका नाम बदल दीजिए, टेंशन मत लीजिए, खुश रहिए। Thank you sir, thank you so much. D J R J D T H R J music बोल रहे हैं, I want to use two audio interface at the same time in FL studio, can you help me? सबसे पहली बात तो यह है कि I don't know why D H R J music, why do you want to use two audio interface in the same DAW. So if you can explain me what is that you are trying to achieve, तो maybe I can help you out. Prem Gurung, good job sir, thank you so much Prem Gurung ji. Prakash Patil बोल रहे एक वीडियो लॉजिक वाली नहीं लगती मुझे, इसकी सब बकवास बनता है ये बंदा। प्रकाश पटेल जी, अगर आप जो अगर लगते हो लॉजिक वाली नहीं लगती तो मैं कुछ बोल नहीं सकता, शायद आपका लॉजिक और मेरा लॉजिक शायद एक साथ नहीं बैठा होगा, तो इसके कारण शायद आपको लगता है कि मैं बकवास कर रहा हूँ। अगर आपको लगता है कि मैं बकवास कर रहा हूँ तो ठीक है, आप हमारे चैनल ना देखिए, दूसरा कोई चैनल जहाँ पे कोई बकवास ना करता हो आप वो देख सकते हो। Thank you so much, आप हमारे लिए कमेंट किया, इतना तो आपने जो बकवास जो कर रहा है बंदे के लिए टाइम तो वेस्ट किया। Thank you so much. भैया जी मैं लेट हो गया, अब नहीं मिल रहा ओजोन नाइन, मुझे चाहिए, क्या करूं आप बताइए। अब्दुल हफीज़ कादरी उदयपुर जी, वो एक्चुअली फ्री प्लगइन को थोड़ा टाइम के लिए था, तो आपको वेट करना पड़ेगा। अभी जब भी फ्री प्लगइन मिलेगा उस टाइम तक, अभी तो नहीं होगा शायद। If you use dynamic mic then what will I keep my distance from the mic? Dynamic mic के लिए आपको डिस्टेंस थोड़ा पास रहना चाहिए आपको। और उसके बाद भी दूसरा एक और चीज़ है, डायनामिक माइक में आपको लेवल्स जो है प्लस टेन या फिफ्टीन डी बी डेसिबल्स डेफिनेटली आपको बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि डायनामिक माइक का जो है कंडेंसर माइक की तरह पावर रेंज जो थोड़ा है कम मिलता है आपको। Is there any double like button? Thank you so much music learning for that. बहुत कुछ सीखने को मिला, धन्यवाद sir ji. Thank you so much Rajesh Kumar Pradhan ji. Sir आ, मैंने सॉन्ग अरेंजमेंट की पूरी सीरीज़ सीख ली है और प्रैक्टिस भी की है, कॉर्ड आर्प ड्रम एक्सेट्रा सारा कंपोनेंट सीख किया है, लेकिन वोकल में एक जो प्रोफेशनल वाली चीज़ नहीं आ रही। म्यूज़िक लर्निंग जी, हमेशा हम लोग जब कुछ काम करते हैं तो डेफिनेटली हमारा कान, अभी आपको ऐसा लग रहा है कि प्रोफेशनल नहीं लग रहा आपको, तो डेफिनेटली आपका recording का जो एरिया होगा उसमें शायद प्रॉब्लम्स हो सकता है। आप आपका साउंड प्रूफिंग देखिए कैसा है, तो अगर आपका recording जो है अच्छा रूम में नहीं होगा तो डेफिनेटली वो भी अफेक्ट कर सकता है। तो ये सब सब कुछ चीज़ें मायना देता है recording पे, ठीक है। Feeling bad for DJ Neo, we know it hurts. Uh, by the way, fuck those haters. <laughs> No problem. Thank you so much, Music Learning, but let it be.
मैं मेरा एक कहावत है you know lovers I love you more haters I I love you more than them so let it be लेकिन उन, उनका भी एक पॉइंट है तो we can not hate them so let it be music learning Uh, sir, how may how to make melodies in a sad or romantic kind of song because we cannot use this melody or sad and romantic songs. Please help me out, sir. Musical soul sad और रोमांटिक मैंने आपको ये जो कॉर्ड्स और मेलोडीज़ के लिए जो बनाया बताया वो ये एक आइडिया है कि हम लोग मेलोडीज़ कैसे बनाते हैं। अभी आपका जो मेलोडी सैड और रोमांटिक सॉन्ग के लिए जो होता है बेसिकली माइनर कॉर्ड्स पे होता है। आप माइनर कॉर्ड्स पे ट्राई कीजिए, आपको डेफिनेटली थोड़ा बहुत सैड मेलोडीज़ मिल ही जाएगा। वीपी बोल रहे हैं really thank you sir thank you so much VP sir ji recording के टाइम काफ़ी साउंड है जो फट जाता है माइक पर, उनको गाने के तरीके प्लीज़ बताइए। उसकी वजह से मेरा पूरा ट्रैक स्पॉइल हो जाता है। म्यूज़िक अगर आप recording के टाइम पे साउंड फट रहा है आपका तो बेसिकली आप कंप्रेसर यूज़ नहीं कर रहे, आप कंप्रेसर यूज़ कर लीजिए। और मैंने कंप्रेसर का ट्यूटोरियल डाला हुआ है, आपका म्यूज़िक कभी भी फटेगा नहीं अगर आप recording के टाइम पे कंप्रेसर यूज़ करेंगे तो। मैं यही बोलूँगा कि कंप्रेसर यूज़ कीजिए और कंप्रेसर का यूज़ करने का तरीका जो है हमारे हमने एक ट्यूटोरियल बनाया है, वो देख सकते हो आप। Subhashree Konapala in which part singing with karaoke information is there please tell me karaoke का सिंगिंग इन्फॉर्मेशन मैं डालता नहीं हूँ इसमें तो I am really sorry Subhashree ji because karaoke का जो है ट्रैक्स मैं बाहर से लेके इधर करूँगा तो मुझे कॉपीराइट मिल जाएगा, इसलिए मैं करता नहीं हूँ। Mohan studio Firozabad boss mono audio live recording अलग अलग ट्रैक वोकल कैसे रिकॉर्ड करें fl studio पर? um, मोहन जी उसके लिए मेरे को आपको एक दिन एक वीडियो बनाना पड़ेगा और डेफिनेटली बना के आप लोगों को दिखाऊंगा। सर मुझे एफ एल कीज़ नहीं बता बजता मेरे कीबोर्ड से, ऐसा क्यों, क्या करना पड़ेगा सर, कीबोर्ड से मेलोडी बनता नहीं। आ, बाबू वो और मैंने जो आपको दिखाया था बहुत ही सिंपल तरीका मेलोडी बनाने का। सबसे पहले तो आपको के स्केल्स और कॉर्ड सीखना पड़ेगा। अगर आपको स्केल्स और कॉर्ड्स का अंदाज़ा नहीं है तो फिर आप कीज़ बजा के फ़ायदा नहीं है। सिगरेट मत पीजिए, थैंक यू सो मच भी आप आ, <laughs> नहीं पीऊँगा, ठीक है, आजकल मैं लाइफ पे पीता भी नहीं हूँ। और गुरुजी ഇത് എങ്കിലും ഒന്ന് ഇംഗ്ലീഷ് പറയാമായിരുന്നു, ഞാൻ ഒരു പാവം മലയാളം മാത്രം ആരി വന്നു മലയാളിയാ। सो ये है बिपिन अब्राहम, ये बोल रहे थे मुझे कि एक्चुअली इंग्लिश में वीडियोस बनाया क्योंकि उनको समझ में नहीं आ रहा था हिंदी, तो मैंने बिकॉज ये है केरला से और मैं भी केरला से हूँ, तो मैंने एक्चुअली मलयालम में इनको रिप्लाई किया था। Okay Bipin, definitely I will try to make videos in English as well. भाई एम एम पंजाबी लिरिक्स लिख दे है कि, कि मैं पंजाबी लिरिक्स लिख दे है किसी नु चीज़ प्लीज़ रिप्लाई करो। ऑफिशियल म्यूज़िक रिकॉर्ड जो है पंजाबी लिरिक्स लिखते हैं, अगर आपको चाहिए तो आप इनको रिप्लाई कर सकते हो, ये आपका शायद हेल्प हो सकता है।
तो दोस्तों आज के लिए तो इतना ही। आ, मैंने जो कमेंट्स मुझे मिला इससे भी ज़्यादा कमेंट्स है बेसिकली ये शायद एक हफ्ते का कमेंट्स है या दो दिन का कमेंट्स है, तो वो कमेंट्स मैंने एक्चुअली आज पढ़ लिया आप लोगों के लिए और आ, उसके हिसाब से जो भी रिप्लाई देने का था दे दिया। उसमें से एक हेटर मिला था मुझे, जो बंदे ने बोला कि मैं बकवास कर रहा हूँ। Thank you so much. आपको लग रहा है कि अगर मैं बकवास कर रहा हूँ, मेरा बकवास ना सुनिए, कान बंद कर दीजिए, नहीं तो चले जाइए हमारे चैनल से। दूसरा जो बकवास नहीं करता हो आप उनको फॉलो कर सकते हो। Thank you so much. लेकिन फिर भी आ, चलता है। Thank you. आपका जो कमेंट डाला आपने उतना तकलीफ तो किया कि आ, कमेंट तो डाला, बोलने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों जैसे मैंने बताया, आप देख सकते हो आ, हमारा जो ये जो है follow us on Instagram studio nine D X B जो हैश टैग्स Instagram में डालिए और फॉलो कीजिए। और Studio9 Productions L L C जो है आप यूट्यूब में जाके टाइप करके सर्च कर सकते हो और हमें subscribe कीजिए Studio9 Production L L C जो यूट्यूब वीडियो है। हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि कहाँ से लिंक करूँ मेरा चैनल और Studio9 का जो चैनल है, ताकि आप लोग अगर मैं उधर जब लाइव जाऊंगा आप मुझे उधर भी देख सकते हो और इधर भी कनेक्ट कर सकते हो। अगर लिंक नहीं कर पाए हम लोग, आप इतना तो कोशिश कर सकते हो कि आप हमें Studio9 Productions L L C पे subscribe कर सकते हो, क्योंकि मैं उधर से ज़्यादातर लाइव आते रहूँगा जब हमारा जो प्रोडक्शंस बेसिकली स्टूडियो में होता है, इसके कारण। और स्टूडियो में मुझे ज़्यादा टाइम मैं स्पेंड करता हूँ, घर पे बहुत ही टाइम कम टाइम आजकल मिलता है मुझे, क्योंकि हमारा काम शुरू हो चुका है और लॉकडाउन खुल चुका है। मैं तो बस अभी इतना ही बोलना चलूँगा चाहूँगा कि अभी तक कोरोना का बहुत प्रॉब्लम चल रहा है, आप लोग सेफ रहिए और अपना केयर लीजिए, मास्क पहनिए, ग्लव्स पहनिए और सैनिटाइज़र यूज़ कीजिए प्लीज़। मैं मैं कैसे आप लोगों को बताऊं कि आजकल अभी भी इंडिया में जो है केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। Please take care of yourself, कहीं पे भी हो आप, कैसे भी हो, जब तक ये पैंडमिक पूरा तेरे पूरा तरीके से घट नहीं जाता, आप लोग प्लीज़ टेक केयर कीजिए आप, आपके आपके जो हेल्थ है उसके इसके लिए। तो आ, बस दोस्तों आज के लिए इतना ही, इतना बोल के मैं चलता हूँ। भूलिएगा मत, Studio9 D X B जो है हमारा हैशटैग है, इसका को आप ज़रूर subscribe कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए, और मैं आते रहूँगा अभी हमारे चैनल पे। बस इतना बोल के मैं चलता हूँ, धन्यवाद।